ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको वैकुंठ चतुर्दशी का महा उपाय बताने जा रहा हूँ। वैकुंठ चतुर्दशी के दिन पीला धागा और एक पुष्प का महा उपाय। ये पुष्प आपको ढूंढ करके जरूर लाना है, नहीं मिल रहा हो तो कैसे भी करके आपको यह पुष्प लाना है। वह पुष्प है कमल का। दोस्तों, वैकुंठ चतुर्दशी का शास्त्रों में विशेष वर्णन मिलता है। वैकुंठ चतुर्दशी वाले दिन भगवान विष्णु ने भगवान शिव को कमल पुष्प अर्पण किए थे। तो भगवान शिव ने एक कमल पुष्प कम कर दिया था, तो भगवान विष्णु ने अपना नेत्र अर्पण कर दिया। भगवान शिव ने उनको सुदर्शन चक्र दिया और वरदान दिया कि आज के दिन जो भी व्यक्ति पूजा करेगा, कमल पुष्प अर्पण करेगा, उनकी प्रत्येक मनोकामना मैं पूरी करूंगा। वही भगवान विष्णु ने भी आशीर्वाद दिया कि आज के दिन जो व्यक्ति मेरी और भगवान शिव की पूजा करेगा, यानी भगवान विष्णु और भगवान शिव की पूजा करेंगे, उनको पुत्र धन प्राप्ति का, ऐश्वर्य का और अंत में वैकुंठ का वरदान प्राप्त होगा। यानी वैकुंठ में जब शरीर उम्र आयु पूरी हो जाएगी तो वैकुंठ लोक में वास मिलेगा और जब तक वो पृथ्वी लोक पर आएंगे उनको हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होगा। सबसे पहले भगवान शिव को स्नान कराना है। स्नान कराने के बाद में भगवान को भस्मी अर्पण करनी है, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए। फिर आपको भगवान को कमल पुष्प अर्पण करना है। अपनी इच्छा बोलते हो, अपना नाम उच्चारण करें, गोत्र उच्चारण करें। भगवान शिव को कमल पुष्प आपको अर्पण कर देना है और ग्यारह गेहूं के दाने आपको भगवान शिव को अर्पण कर देने हैं। उसके बाद में दीपक जलाना है और भगवान शिव को नैवेद्य यानी मीठा अर्पण कर देना है। यह उपाय साधारण सा उपाय, लेकिन इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा। अगर अपनी मनोकामना बोल करके इस दिन कमल पुष्प भगवान शिव को अर्पण कर दिया जाए और एक कमल पुष्प भगवान विष्णु को अर्पण कर दिया जाए तो मनोकामना अवश्य पूरी हो जाती है। इस दिन चौदह दीपक जलाने चाहिए। चौदह दीपक का महा उपाय होता है। पहला दीपक भगवान विष्णु के सामने, दूसरा दीपक भगवान शिव के सामने, तीसरा दीपक भगवान गणेश के सामने, चौथा दीपक शनिदेव के सामने, पांचवा दीपक पीपल वृक्ष के नीचे, छठवां दीपक पितरों के नाम से, सातवां दीपक आपको मंदिर के मेन दरवाजे पर, आठवां जो दीपक है तुलसी माता के सामने, नौवां दीपक घर के मेन दरवाजे पर, दसवां दीपक मोरी पर, ग्यारहवां दीपक आपको जलाना है गौशाला में, बारहवां दीपक जलाना है आपको अपनी सभी मनोकामनाएं बोलते हुए सूर्यदेव के नाम का, तेरह और चौदह, ये दो दीपक आपको जलाने हैं। एक दीपक आपको जलाना है नंदी जी के सामने और वहाँ पर थोड़ी सी हरी दुर्वा आपको अर्पण कर देनी है। भगवान गणेश जी के सामने जला रहे हो तब हरी दुर्वा अर्पण कर देनी है, जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। और एक लास्ट का दीपक आपको चौराहे पर जला करके आना है। ये चौदह दीपक का उपाय होता है जिससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। तो आपको ये कार्य जरूर करना है वैकुंठ चतुर्दशी के दिन। ओम नमः शिवाय। को कमल पुष्प अर्पण कर दें तो फिर भगवान के हाथ में पीला धागा बांधना है मनोकामना बोल के, और एक धागा तुलसी माता को अर्पण करना है वहां पर दीपक जला के।